36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं। उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा धिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है। महोदय है आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाक्पनी हसती हैं और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है। जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया, नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मे मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महोद है, किसी भी युद्व को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के का इस कदर बंदे हुए हैं, कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं, क्योंकि महोद है, भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का दर सता रहा होता है, वो ये जानते हैं, कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली ग ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, ना ही तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोद है, मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महोद है, फूल को श्र हमारे देश का जवान, इन आतंकवादियों, इन पत्थरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है, कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी, तो भी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच, वो किसी निर्दोष को लग गई तो महोदय हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है, और महोदय अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज ये सोचता है, कि चाहे साप मरे या ना मरे, परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए, क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए हैं हवाओ पर भी रोब डाला जा रहा है, अरे हमी तो बुनियाद हैं अंतरिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है, महोदय जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए, 36 गर में 76 जवान सहीद हुए, तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हम हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, परन्तु जब JNU विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे, अफजल हम सर्मिंदा हैं, जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं, तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्स में खड़े हो जाते हैं, तभी तो, क्या कहा था उस देश द्रोही ने, कि तुम एक अफजल को मारोगे, हर घर से अफजल निकलेगा, तो मैं भारत की बेटी, अपनी भारती सेरा की तरफ से, आज ये ऐलान करती हूँ, कि उस घर में घुसकर मारेंगे, जिस घर से अफजल नि जाते हुए, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी, कि मुझे अफसोस है, अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे, अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजे खोल दिये जाते हैं, ऐसे देश से मानवादिकारों क करते हुए, आतंकबाद और उग्रवाज से कभी नहीं निप्टा जा सकता, मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों, सीमा पर लड़ा नहीं जाता, चर्कों से शोलों के आगे, रामायन पढ़ी नहीं जाती, सीमा पर गोलों के आगे, धर्ती के घोर गौहां से क एक सूरज ही हर सकता है, क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है, जैहिंचे भारत